नमस्कार, आप Bihar InShots देख रहे हैं। मैं हूं प्रेमवीर सिंह। आर एस भट्टी बिहार के नए डीजीपी बन गए हैं। इसका ऐलान कल कर दिया गया है। 19 दिसंबर के बाद वो बिहार पुलिस के मुखिया होंगे। लेकिन बिहार की जनता जो है आरएस भट्टी के बारे में जानना चाहती है, खास करके वो युवा जिन्होंने आरएस भट्टी को बिहार में काम करते हुए ज़्यादा नहीं देखा है, उनके बारे में ज़्यादा जानकारी उन्हें नहीं है। वो समझना चाहते हैं कि आखिर आरएस भट्टी का काम करने का तरीका क्या है, आरएस भट्टी जो है वो किस अंदाज के आईपीएस ऑफिसर हैं। तो इनको समझने के लिए लगातार हम भी आपको इनसे जुड़ी हुई कहानी सुना रहे हैं। इससे पहले मोहम्मद शहाबुद्दीन और आरएस भट्टी की कहानी बताई थी, जिसमें आरएस भट्टी ने कैसे मोहम्मद शहाबुद्दीन को गिरफ्तार करवाया था और अपनी टीम को कैसे उन्होंने लीड किया था और दिल्ली से मोहम्मद शहाबुद्दीन गिरफ्तार हुए थे। लेकिन आज हम आपको दूसरी कहानी बताने जा रहे हैं। यह कहानी है लालू प्रसाद यादव और आरएस भट्टी की। साल उन्नीस था। उन्नीस का साल बिहार के लिए ठीक नहीं था। जून का महीना था। जून के महीने में एक दो दिनों के अंदर दो विधायकों की हत्या हो जाती है और पूरे बिहार में कोहराम मचा रहता है। सबसे पहले राजधानी पटना में बृज बिहारी प्रसाद की गोली मारकर हत्या कर दी जाती है। आईजीआईएमएस जो अस्पताल है उसमें बृज बिहारी प्रसाद भर्ती थे और वहां पर उनको गोलियों से भून दिया जाता है, जिसके बाद पटना में काफ़ी बवाल होता है और लोग अभी बृज बिहारी प्रसाद की मौत की चर्चा ही कर रहे थे, हत्या की चर्चा ही कर रहे थे, उलझन में पड़े थे कि आखिर इतना बड़ा कांड किसने कर दिया। तभी अगले दिन यानी कि 14 जून उन्नीस सौ अंठानवे को पूर्णिया में एक बड़ा कांड हो जाता है। पूर्णिया सदर के जो सीपीएम के विधायक थे अजीत सरकार, उनकी गोली मारकर बीच सड़क पर हत्या कर दी जाती है और इस हत्या के बाद पूर्णिया भी जो है जलने लग जाता है। जितने भी अजीत सरकार के समर्थक थे वो सड़क पर उतरते हैं, आगजनी करते हैं, टायर जलाते हैं। यहाँ तक कि जो आदिवासी थे वो तीर धनुष लेकर पूर्णिया के सड़कों पर उतर आए थे और पूर्णिया जल उठा था और पूर्णिया की जो धमक थी वो राजधानी पटना तक भी पहुंच चुकी थी और खुद बिहार के मुख्यमंत्री लालू प्रसाद यादव परेशान हो गए थे। फिर उन्होंने एक फैसला लिया कि आखिर कैसे पूर्णिया को शांत किया जाए। उन्हें खुद पूर्णिया जाना था और अजीत सरकार के शव पर माल्यार्पण करना था, लेकिन जो उनके समर्थक थे वो अजीत सरकार के शव को उठाने ही नहीं दे रहे थे, पुलिस को सौंप ही नहीं रहे थे। तब लालू प्रसाद यादव जो है वो पटना में एक फैसला लेते हैं और फैसला लेने के बाद हेलीकॉप्टर तैयार होता है और हेलीकॉप्टर से उड़ते हुए वो पूर्णिया पहुंचते हैं। पूर्णिया में जब वो पहुंचते हैं तब लोगों से कहते हैं कि देखिए हमने आर एस भट्टी को लेकर आया है और आर एस भट्टी जो हैं वो सबको ठीक कर देंगे। अजीत सरकार की हत्या के पीछे जो कोई भी है उसे आर एस भट्टी पकड़ लेंगे और भट्टी में डाल देंगे। जिसके बाद जो है लोग शांत हुए, क्योंकि आर एस भट्टी के बारे में उस वक्त पूरा बिहार जान रहा था कि आर एस भट्टी को जो काम सौंपा गया उस काम को आर एस भट्टी ने पूरा किया था। जहां भी गए, जिस जिला में गए, वहां के अपराधियों को उन्होंने शांत कर दिया। इससे पहले पूर्णिया से पहले वो जहानाबाद में रहे। जहानाबाद यानी कि एक न, एक समय में नक्सलियों का गढ़ था। वहाँ पर नक्सली बनाम बरमेश्वर मुखिया की जो रणवीर सेना थी उसमें अक्सर टक्कर होती थी। तो उन्होंने सबसे पहले तो जहानाबाद को शांत किया। उससे पहले उन्होंने गोपालगंज में भी आ, काम किया और गोपालगंज में जो लालू प्रसाद यादव के करीबी थे, जो उनके नाम पर अधिक उत्पात मचाए हुए थे, उन्हें भी आर एस भट्टी ने ठीक किया था। तो ऐसे में अब पूर्णिया उनके हवाले किया गया। तो लालू प्रसाद यादव ने आर एस भट्टी को पूर्णिया में छोड़ दिया और फिर हेलीकॉप्टर से वो वापस पटना आ गए। इसके बाद आर एस भट्टी ने पूर्णिया का कमान संभाला और कमान संभालते ही पूर्णिया के जितने भी अपराधी थे सबकी लिस्ट तैयार की और उसके बाद काम में लगे। अजीत सरकार की हत्या के मामले में पप्पू यादव और राजन तिवारी को जो है नाम सामने आया और उसके बाद आर एस भट्टी ने जांच करते हुए राजन तिवारी को गिरफ्तार भी किया। हालांकि बाद में इस मामले को सीबीआई के हवाले कर दिया गया और सीबीआई ने इस मामले की जांच की। लेकिन उस वक्त पूर्णिया के धमदाहा में भी एक अपराधियों का समानांतर सरकार चलता था। फिर उस धमदाहा अनुमंडल को भी अपराधियों से आर एस भट्टी ने मुक्त किया और पूर्णिया के लोग आज भी आर एस भट्टी की चर्चा करते हैं कि उन्होंने कैसे पूर्णिया में काम किया था और पूर्णिया को अपराध मुक्त कर दिया था। तो आर एस भट्टी के काम करने के तरीके से लगभग सब वाकिफ थे। उस वक्त बिहार के मुख्यमंत्री रहे लालू प्रसाद यादव भी आर एस भट्टी को जानते थे। तो समझिए, उन्हें जब पूर्णिया में लोगों को शांत करना था, लोगों का भरोसा जीतना था, तब उन्होंने आर एस भट्टी का इस्तेमाल किया। आर एस भट्टी को अपने साथ हेलीकॉप्टर में बिठाकर पटना से पूर्णिया गए और लोगों को शांत किया, लोगों को भरोसा दिया कि आर एस जो भट्टी हैं वो इस केस को देखेंगे और इसके पीछे जो कोई भी अपराधी है, जो कोई भी दोषी है, उसे सज़ा ज़रूर मिलेगी। खैर, तो आप इतना समझ गए होंगे कि आर एस भट्टी अपने समय में जब बिहार में थे उस वक्त तो उनकी अहमियत क्या थी, खुद बिहार के मुख्यमंत्री उन पर कितना भरोसा करते थे। बहरहाल, अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो तुरंत कर लें। इस कहानी इस कहानी को लेकर आप क्या सोचते हैं कमेंट करके बताइएगा। वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को भी लाइक कर लें। धन्यवाद।